हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही मज़ेदार नाश्ते की recipe लेके आई हूँ, जिसे आप बच्चों के लंच में या breakfast में भी बना के खा सकते हैं। ये बहुत ही सिंपल झटपट बनने वाली recipe है। तो फ्रेंड्स, चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हम यहाँ पे आधी कटोरी सूजी को लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे सूजी या मोटी या पतली वाली कोई सा भी ले सकते हैं। और अब हम यहाँ पे ले रहे हैं आधी कटोरी से थोड़ी कम बेसन को। फ्रेंड्स, ये बहुत ही सॉफ्ट और हेल्दी recipe है। अब हम यहाँ पे डाल रहे हैं फ्रेंड्स स्वाद के अनुसार नमक। नमक डालने के बाद अब हम यहाँ पे डालेंगे फ्रेंड्स आधी कटोरी दही को। दही आप यहाँ पे खट्टी या मीठी वाली कोई सा भी ले सकते हैं। फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पे डालेंगे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च को। साथ में डालेंगे फ्रेंड्स एक बारीक कटा हुआ टमाटर को। अब हम यहाँ पे डाल रहे हैं फ्रेंड्स एक बारीक कटी हुई प्याज प्याज को। फ्रेंड्स, आप इस नाश्ते में प्याज ज़रूर डालें। और साथ में डाल रहे हैं फ्रेंड्स एक मीडियम साइज़ के कद्दूकस किए हुए खीरे को। इन सभी को अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे ताकि हमारा ये सब्ज़ी और सब्ज़ी, सूजी, बेसन और सब आपस में अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएँ। फ्रेंड्स, आपसे एक रिक्वेस्ट है, मेरी ये वीडियो आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें। फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पे डालेंगे आधी कटोरी पानी को। फ्रेंड्स, हम यहाँ पे आधी कटोरी पानी का यूज किए हैं और इन सभी को आपस में फिर अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और अपना बैटर को चेक करेंगे। यदि हमारा बैटर गाढ़ा है तो हम इसमें थोड़ा पानी और मिलाएंगे। तो फ्रेंड्स, हम यहाँ पे इस मिश्रण को तैयार करने के लिए सिर्फ आधी कटोरी पानी को यूज में लाए हैं। अब इस मिश्रण को एक से डेढ़ मिनट तक इस तरह से चलाते हुए हम इसे मिक्स करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारा मिश्रण परफेक्ट बना है। अब हमें इसमें पानी की कोई ज़रूरत नहीं है। अब हम इस मिश्रण में डालेंगे आधी छोटी चम्मच के करीब साबुत जीरा को। जीरा डालने से हमारा नाश्ता काफ़ी टेस्टी बनेगा। और हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए धनिया पत्ती को और इन सभी को आपस में फिर से एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारा सूजी अभी फूला नहीं है। हमारा मिश्रण जो अभी थोड़ा पतला है। अब इसे ढककर पाँच मिनट रेस्ट के लिए रख देते हैं। तब तक हमारा सूजी और बेसन भी अच्छी तरीके से फूल जाएगा। पाँच मिनट के बाद हम चेक करते हैं फ्रेंड्स, देखिए हमारा मिश्रण कितने अच्छे तरीके से फूल चुका है। हमारा बैटर जो काफ़ी परफेक्ट बना है। अब इसमें हमें पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पे हम नाश्ते को और भी सॉफ्ट बनाने के लिए दो पिंच के करीब डाल रहे हैं बेकिंग पाउडर को। फ्रेंड्स, अब यहाँ पे आप बेकिंग पाउडर की जगह पे बेकिंग सोडा या इनो भी ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम इस बैटर को एक मिनट तक इस तरह से अच्छे तरीके से फेंटेंगे और देखिए हमारा बैटर जो बिल्कुल अच्छे तरीके से तैयार हो चुका है। हमारा बैटर जो कितना थिक हो चुका है फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब चलते हैं नाश्ता बनाने के प्रोसेस में। तो फ्रेंड्स, नाश्ता बनाने के लिए गैस पे एक पैन को गर्म करेंगे और इसमें एक चम्मच के करीब कुकिंग ऑयल को डालेंगे। कुकिंग ऑयल डालने के बाद फ्रेंड्स, इस तरह से हमें पैन को घुरा के पैन के चारों ओर हमें कुकिंग ऑयल को लगाना है और साथ में थोड़े थोड़े बैटर को डाल के अपने अनुसार नाश्ता को बनाना है। जितना बड़ा नाश्ता आपको चाहिए उतना बैटर आप डालेंगे।
और फ्रेंड्स, यहाँ पे हम गैस का फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और थोड़ा सा नाश्ते पे चिली फ्लेक्स डालते हैं। अब यहाँ पे हम नाश्ते को लुक और टेस्ट को बढ़ाने के लिए बारीक कटी हुई धनिया पत्ती को डालते हैं और इसे दो से तीन मिनट तक ढक कर इसे पकने के लिए रख देते हैं। यहाँ पे दो मिनट के बाद फ्रेंड्स हम ढक्कन को हटाते और देखते हैं हमारा नाश्ता एक तरफ से बिल्कुल अच्छी तरीके से सिक चुका है, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब हम इसे पलट कर दूसरे साइड भी इसे अच्छी तरीके से सेक लेंगे। फ्रेंड्स, हम यहाँ पे इस नाश्ते को बनाने के लिए बहुत ही कम ऑयल का यूज किए हैं। तो फ्रेंड्स, हम यहाँ पे इस तरह से नाश्ते को दबाते हुए दूसरे साइड भी अच्छी तरीके से सेक लेंगे। अब फ्रेंड्स, हम इसे दूसरे साइड भी एक मिनट के लिए ढक के इसे पकाएंगे। अब फ्रेंड्स, हम यहाँ पे एक मिनट के बाद ढक्कन हटाकर इसे चेक करते हैं कि हमारा नाश्ता का दूसरा साइड पका है या नहीं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारा नाश्ता बिल्कुल एक बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और चलते हैं दूसरे नाश्ते बनाने के प्रोसेस में। तो फ्रेंड्स, एक नाश्ता को बनाने के लिए हम यहाँ पे एक बार ही एक चम्मच कुकिंग ऑयल को यूज में लाए हैं। तो फ्रेंड्स, हम यहाँ पे बहुत ही कम कुकिंग ऑयल का यूज किए हैं ताकि हमारा नाश्ता जो है टेस्टी के साथ हेल्दी भी रहे। तो फ्रेंड्स, ये झटपट बनने वाली हेल्दी recipe है, इसे आप अपने बच्चों के लंच बॉक्स में ज़रूर दें। गर्मी का मौसम है, इसलिए हमें ज़्यादा ऑयली खाना नहीं खाना चाहिए। आप इसे breakfast में भी बना के खा सकते हैं फ्रेंड्स। इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो फिर इसी तरह से हम इसमें चिली फ्लेक्स और धनिया पत्ती बारीक कटे हुए काट के इस नाश्ते में लगा देंगे और इसे ढक के पकाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा दूसरा नाश्ता भी पक के रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से हम सारे नाश्ते को रेडी कर लिए हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा आधी कटोरी सूजी से हमारा चार नाश्ता बनके रेडी हो चुका है, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा नाश्ता दोनों साइड से कितना अच्छे के तरीके से पक चुका है। अब इसे हम तोड़ के दिखाते हैं। फ्रेंड्स, ये देखिए कितना ये सॉफ्ट नाश्ता बनके हमारा रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नई recipe में। Thanks for watching.